नमस्कार, स्वागत है आपका न्यूज लॉन्चर पर। मैं हूं Ashok Wankhede, लेकर आया हूं आपका अपना कार्यक्रम द एक्सरे। एक खबर, chandrababu naidu दिल्ली पधार रहे हैं पिछले दस दिनों में दो बार। इस खबर को जब मैं एक्सरे से देखता हूं तो मुझे फिर chandrababu naidu नहीं दिखते, मुझे narendra modi जी, अमित शाह जी और मुझे निर्मला सीतारामन पसीने में तर दिखते। क्योंकि जब ये सरकार बनी और chandrababu naidu और नीतीश कुमार के समर्थन से और बाकी छोटे-छोटे पार्टी के पाँच छः पाँच छः दो आंकड़ों में सिर्फ यही लोग हैं और इन्हीं के भरोसे ये सरकार टिकी है। कल नीतीश और chandrababu naidu अलग हो जाते हैं तो ये सरकार गिर जाती है। तो इन लोगों को कैसा खुश करेंगे, ये बहुत बड़ी कसरत इस सरकार को होगी। जब मंत्रिमंडल बना तो लोगों को लगा बड़े मंत्रालय को लेकर झगड़ा होगा, लेकिन दोनों चुप रहे। उसके बाद स्पीकर का चुनाव हुआ, बिरला साहब स्पीक, फिर स्पीकर बने तो ये दोनों चुप रहे। फिर ऐसा लगने लगा कि शायद इन दोनों को मैनेज किया गया, लेकिन नहीं। सवाल यह है कि ये दोनों इसलिए चुप थे कि मंत्री पद और स्पीकर पद ये इनके लिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं था। खासकर chandrababu naidu की बात करें तो उन्होंने बहुत सालों के बाद वो सत्ता में आए हैं और जब वो सत्ता में आए हैं तो उन्होंने जो सपने देखे थे, जब कंबाइन आंध्र प्रदेश था तो हैदराबाद को साइबर सिटी बनाने का श्रेय chandrababu naidu को जाता है। वो chandrababu naidu जो एक लार्जर देन विजन देखने वाला इंसान है, मैं उन्हें राजनीति का मनमोहन देसाई कहता हूं, क्योंकि बहुत फैंटेसी में जीते हैं और वो रियलिटी में उतारने का प्रयास करते हैं ताकि लोकप्रियता बनी रहे। ये तो बात अलग है कि जगन वाईएसआर रेड्डी के मृत्यु के बाद जगन को सिंपैथी मिली और उसके बाद जगन लगातार सत्ता में रहे, लेकिन जगन ने उस सत्ता का सही उपयोग नहीं किया। तीन-तीन जगह राजधानी, मतलब तुगलक जैसा फरमान। उसके बाद फिर आंध्र प्रदेश, अब डिवाइडेड आंध्र प्रदेश, मैंने बचा हुआ आंध्र प्रदेश तेलंगाना निकलने के बाद वह है चंद्रबाबू के पास, जिस जो चंद्र, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश अब बैंकरप्ट है, दिवालिया है, पैसा नहीं है, तिजोरी खाली है। और विजन देखने वाला आदमी बड़ा है और जो वादे किए चुनाव में वो भी बड़े-बड़े वादे हैं। अब इन सब के लिए धन चाहिए, तो उन्होंने एक ही कंडीशन रखी, ना मंत्रालय चाहिए, ना मंत्री पद चाहिए, ना स्पीकर पद चाहिए, ना और कुछ चाहिए, चाहिए तो सिर्फ पैसा चाहिए। तो वो जब भी आते हैं दिल्ली, अपना एक एटीएम कार्ड लेके आते हैं और वो मशीन में स्वैप करके आंध्र के लिए पैसा लेके जाते हैं। जब भी एटीएम से नोट उगलते हैं, एटीएम के पेट में दर्द होने लगता है, क्योंकि नोट बहुत कम है, कार्ड सत्ताईस राज्यों के पास है और एक ही राज्य इतना लेके चला गया तो क्या होगा। पिछली बार आए थे, बाकायदा बहुत सारी चीजें बोल के गए और कई चीज़ें ऐसी थी कि जो मंत्रालय रिलेटेड थी कि रेलवे मंत्रालय से, अर्बन डेवलपमेंट मंत्रालय से, एग्रीकल्चर मंत्रालय से, रोड ट्रांसपोर्ट मंत्रालय से, आईटी मंत्रालय से, इन तमाम मंत्रालयों के मंत्रियों से उन्होंने बात की। कुछ प्रोजेक्ट पेट्रोलियम वगैरह के थोड़े बहुत अनाउंस भी हो गए, लेकिन इस बार जो आए हैं वो इसलिए आए हैं कि 23 जुलाई को वित्त मंत्री निर्मला सीतारामन देश का बजट पेश करेगी। ये मोदी सरकार तीन का पहला बजट होगा, निर्मला सीतारामन का लगातार सातवां बजट होगा, एक रिकॉर्ड होगा अपने आप में। और इस बजट में क्या चाहते हैं बाबू chandrababu naidu? chandrababu naidu चाहते हैं कि इस बजट में ही कुछ फंड अलॉट हो जाए सीधा बंगा आंध्र प्रदेश के नाम से। खासकर उन्होंने कहा कि अनंतपुर, चित्तूर, कुड़प्पा, कुरनूल, श्रीकाकुलम, विशाखापट्टनम एंड विजयनगरम ऐसे कुछ पिछड़े जिले हैं। इस जिलों को विकास करने के लिए सीधा बजटीय अनुदान, बजट में ही अनुदान का प्रोविजन रखो, ताकि फिर इधर उधर से पैसा लेने की जरूरत नहीं है कि अर्बन से ले लिया, थोड़ा रूरल से ले लिया, फिर रोड वालों से ले लिया, ये भानुमति का कुर्बानी करेंगे। वो सीधा एक जगह से ही मांग रहे हैं। उसके बाद उन्होंने कहा कि अमरावती के लिए फाइनेंशियल, जो अमरावती राजधानी जो बना रहे थे, क्योंकि जैसे ही पिछले दस साल से वो काम ठप पड़ा हुआ है, वो बिल्कुल भूतहा जगह हो गई है, खंडर बने हुए हैं, क्योंकि जैसे ही जगन रेड्डी आए उन्होंने काम रोक दिया। सिर्फ इसलिए रोक दिया कि वो chandrababu naidu ने शुरू किया था। लेकिन एक ऐसी राजधानी जो पूरे विश्व में सबसे बड़ी राजधानी होगी, चाहे किसी देश के पास भी इतनी बड़ी राजधानी नहीं, इतना वेल प्लान्ड अमरावती का प्लान उन्होंने किया था, उसको फिर से शुरू करने के लिए उन्हें बहुत ज़्यादा धन चाहिए और वो धन फिर वित्तीय बजट में ही आवंटित करे, अनु, उसका अनुदान हो, तो वो भी वो चाहते हैं। फिर पोलावरम सिंचाई है जो मल्टी इरिगेशन प्रोजेक्ट है, इरिगेशन, इलेक्ट्रिसिटी, कई चीज़ों के उसके उपयोग है और वो आंध्र के लिए लाइफलाइन साबित हो सकती है जब प्रोजेक्ट पूरा होगा तो। एक उन्नीस सौ इकतालीस का प्रोजेक्ट है, आज़ादी के पहले से राजा महाराजाओं से कंसीव किया वो प्रोजेक्ट है और धीरे-धीरे प्रोजेक्ट का डायमेंशन बढ़ता गया, उसके उपयोग के लिए मल्टी लेवल प्रोजेक्ट हो गया और अब उस नेशनल प्रोजेक्ट घोषित किया गया, तो सरकार उसका पैसा तुरंत रिलीज करे ताकि वहाँ काम चालू हो जाए। ये तीन तो बड़ी मांगे उन्होंने की। जब इस मांगों के लिए जब कोई ये कहता है कि क्या ये आप सरकार को ब्लैकमेल कर रहे हैं, क्या आप सरकार के लिए बैसाखी है इसलिए आप जो चाहे वो सरकार से मांग रहे हैं, दादागिरी कर रहे हैं, तब टीडीपी के महासचिव और वहाँ के एचआरडी आईटी मिनिस्टर जो है आंध्र प्रदेश के नारा लोकेश ने कहा कि नहीं, ये अधिकार है हमारा, हम सरकार का हिस्सा है और आंध्र प्रदेश के विकास के लिए ये धन जरूरी है। जो वादे हमने किए चुनाव में वो बीजेपी को भी पता थे क्योंकि वो हमारे साथ चुनाव लड़ रहे थे।
उस घोषणा पत्र में बीजेपी का भी सिंबल था। तो ये बीजेपी के भी वादे हैं, एनडीए के वादे हैं, तो उनको ये पूरा करना होगा। इसलिए ये कोई, हम नहीं मानते कि ये कोई गलत मांगे है या अप्रत्याशित हम कुछ मांग रहे हैं, ये तो नेचुरल है और देना होगा। विजयवाड़ा, विशाखापट्टनम, अमरावती के लिए मेट्रो चाहिए, ये भी एक डिमांड है, लेकिन उसमें थोड़ा सा देर भी हो जाए चाहिए। विजयवाड़ा मुंबई, विजयवाड़ा दिल्ली, फिर विशाखापट्टनम मैसूर, ये वंदे भारत ट्रेन्स भी चाहिए। और बहुत सारे राज्यों के लिए पेट्रोलियम हब और एक तेल रिफाइनरी, शायद पेट्रोलियम हब का तो अनाउंस हो गया, तेल रिफाइनरी का भी करीब करीब अनाउंसमेंट है। लेकिन ये अनाउंसमेंट वो है कि जिससे सिर्फ पॉपुलैरिटी बढ़ सकती है कि आज रिफाइनरी की भाई पत्थर डाल दिया, अब इसको बनने में पाँच साल लगेंगे, आठ साल लगेंगे। आठ साल में लोगों को लगेगा कि चलो एक प्रोजेक्ट लाया, लेकिन इमीडिएटली जो बेनिफिट्स है लोगों को, जो आंध्र के लोगों को बेनिफिट जो मिलेंगे, इमीडिएटली जो उनको पैसा मिलेगा वो है कैश ट्रांसफ़र का, उसके लिए भी पैसा चाहिए। और बाकी ये इरिगेशन का प्रोजेक्ट यदि होता दिखाई दे तो उनको लगेगा कुछ हो रहा है। तो ये तमाम अमरावती बनने लगी तो लोगों का लगेगा नहीं chandrababu naidu पूरे ताकत के साथ काम कर रहे हैं। chandrababu naidu आंध्र में अपना वजूद बनाना चाहते हैं, वो आंध्र में ऐसी सरकार चलाना चाहते हैं कि कम से कम आने वाले दस साल तक वो सत्ता से बाहर ना हो, और इसके लिए चाहिए पैसा, और पैसा है दिल्ली के पास। लेकिन दिल्ली के पास भी अपना सीमित संसाधन है। जब आए थे 2014 में मोदी जी तो चौपन लाख करोड़ कर्जा था, अब देश पे 205 लाख करोड़ से भी ज़्यादा कर्जा हो गया। इतना कर्जा लेके हम कहाँ जाएंगे? सरकार की भी एक लिमिट है, लेकिन फिर सत्ता में रहने का यदि लोभ हो तो फिर देश जाए भाड़ में क्या फ़र्क पड़ता है, देश जाए खड्डे में क्या फ़र्क पड़ता है। हमें सत्ता में बने रहना है, कर्जा लेते रहेंगे, रेवड़ियाँ बांटते रहेंगे। चंद्रबाबू भी गलत नहीं, मोदी जी भी गलत नहीं, गलत तो कहीं हम ही हैं, क्योंकि हमें डर है उस कर्जे का। तो जब मैं एक्सरे से वो देखता हूँ खबर तो मुझे इतनी विस्तृत खबर दिखाई देती है। आज इतना ही, कल फिर आता हूँ किसी विषय के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, देखते रहिएगा न्यूज़ लॉन्चर।